Hello student, Shrimati Mohari Devi Taparia Kanya Mahavidyalaya की इस यूट्यूब चैनल पर आप सभी का फिर से स्वागत है। आज का जो वीडियो है वो अपन है first order and higher degree equations के बारे में डिस्कस करने वाले हैं। अभी जो अपन ने पीछे जो अपन डिस्कस कर रहे थे वो अपन First Order जो इक्वेशंस थी उनको जो सॉल्व करने के अपन तरीकों को डिस्कस कर रहे थे। अब जो अपन डिस्कस कर रहे हैं वो कुछ और इम्पोर्टेंट जो होमोजीनियस इक्वेशंस है उनको अपन ने सरल करने के तरीके जो है वो पीछे के जो वीडियोस है उनके अंदर सीखे हैं। अभी जो First Order होती है वो इक्वेशन और उनसे जो हायर डिग्री इक्वेशंस होती है उनको कैसे सरल करेंगे वो अपन यहाँ पर सीखने वाले हैं। तो पहले तो अपन इनका जो दिखाने का तरीका को वो होता है उसको अपन डिस्कस करने वाले हैं कि इसका जो दिखाने का तरीका जो है वो किस तरह से हो सकता है। ठीक है, तो यहाँ पर इसको जो लिखा जाता है वो इस तरह से लिखा जाता है P n plus P1 P की पावर n minus 1 P2 P की पावर n minus 2। इस तरह से जो है वो अपनी जो यह हायर डिग्री इक्वेशन है वो इस तरह से गिवन होती है, पहली चीज। ठीक है, यहाँ पे p क्या होता है उसको देखिए आप, जहाँ p equal होता है dy by dx। ठीक है, और ये जो P1 P2 जो आपको यहाँ पे ये दिख रहे हैं ये क्या होते हैं, x तथा y के फलन होते हैं। X और y के क्या होते हैं, फलन होते हैं। ठीक है, तो इस तरह से अपन जो हाई डिग्री इक्वेशन है उनको यहाँ पे ये अपनी शो की हुई होती है, उनको किस तरह से सरल कर सकते हैं वो अपन आज यहाँ पर पढ़ने वाले हैं। तो देखिए first order first degree equation जो पहले अपन उसी को यहाँ पर देखते हैं। तो यहाँ पर आज जो पहला एग्जाम्पल इसका यहाँ पे सरल करके देखते हैं कि किस तरह से अपन उसको सरल कर सकते हैं। तो अपने को गिवन है p square plus 2py equals to क्या गिवन है, इक्वल में गिवन है 2py cot x, 2py cot x equals to given है x sorry y square. ये वैल्यूज यहाँ पर अपने को गिवन है और इसकी हेल्प से अपने को क्या निकालना है, जो y और x की जो वैल्यूज है उनको फाइंड आउट करना है। ठीक है, तो देखिए p क्या होता है, dy by dx होता है, अपन सभी जानते हैं। अब ये देखिए आप यहाँ पर जो दी गई इक्वेशन है वो आपको एक द्विघाती इक्वेशन दिख रही होगी, द्विघातीय समीकरण जिसको अपन बोलते हैं। तो द्विघाती समीकरण दिख रही है तो मैं यहाँ पे लिख सकती हूँ कि उपरोक्त समीकरण है P में द्विघातीय समीकरण है।
द्विघातीय समीकरण है। अब द्विघातीय समीकरण को हल करना अपन ने बहुत अच्छे से सीखा है 10th class में। अपन ने श्रीधराचार्य सूत्र है और भी बाई फ्रैक्शन मेथड है, अपन ने बहुत सारे इसके तरीके जो है वो पढ़े हैं। तो अपन इसको p की वैल्यू जो है वो अपन श्रीधराचार्य मेथड से निकालते हैं। तो अपने p की वैल्यू आती है 1/2 minus 2 cot x plus under root में 4y square cot square x plus 4 y square। ये है जो ये किसकी वैल्यू आई है अपनी श्रीधराचार्य सूत्र से p की वैल्यू यहाँ पर अपने को फाइंड आउट हुई है। बीच में क्या है अपना, यहाँ पर ये प्लस माइनस है, अपने दोनों साइन होते हैं, यहाँ पे प्लस भी होता है और माइनस भी होता है। तो यहाँ पर जब वैल्यू ये गिवन है तो p को जब अपन और सरल करेंगे तो अपने पास क्या वैल्यू आ जाएगी, जब इसको और सरल करेंगे तो p की वैल्यू आ जाएगी y minus sorry 2 cot x ये और सॉरी 2 तो कैंसिल हो जाएगा, माइनस में रहेगा y 2 sorry cot x plus है, cot x plus minus cosec x। इसको जब अपन सरल करेंगे, देखिए इसको हटाएंगे, 4 पहले 4y square बाहर निकालेंगे तो 2y आएगा बाहर, ठीक है। उसके अलावा फिर अपन क्या करेंगे, यहाँ पे कोस स्क्वायर है, सॉरी कॉट स्क्वायर प्लस 1 है, तो कॉट स्क्वायर प्लस 1 क्या बन जाएगा, कोसेक स्क्वायर 1 यहाँ पर बन जाएगा। इस तरह से जो है जब इसको अपन पूरा सरल करेंगे तो अपने पास बच जाएगा minus y cot x cosec x, ये यहाँ पर बच जाएगा, ठीक है। इस तरह से वैल्यू। अब यहाँ पे एक बार अपन इसको प्लस लेके सरल करेंगे और एक बार इसको माइनस लेके सरल करेंगे, तो देखिए किस तरह से ये वैल्यूज अपने को फाइंड आउट होगी। तो यहाँ पे लिखेंगे dy का dy ले लेते हैं और इसको सरल करते हैं, p को dy by dx ले लेते हैं, तो लिखेंगे प्लस लेने पर पहले प्लस से इसको सरल करते हैं, p को मैंने dy by dx लिख लिया और माइनस के y इधर है ही, कॉट एक्स को क्या लिख लेते हैं अपने sin x by cot x को लिख लेते हैं cos x by sin x, और इसको लिख लेते हैं 1 बाई कोसेक हो जाएगा 1 बाई साइन एक्स। तो जब इसको सरल करेंगे तो बन जाएगा माइनस का y 1 plus cos x बटा साइन एक्स, ये वैल्यू यहाँ पर आ जाएगी। अब इसको अपन और ज़्यादा सरल करेंगे और चरों को क्या कर लेंगे, अलग अलग कर लेंगे। तो यहाँ पे लिख लेंगे, यहाँ पर देखिए बाई फ्रैक्शनल मेथड से ये हो ही जाएगा। तो यहाँ पे dy के नीचे तो आ जाएगा y, और इसके माइनस में बाहर है, इसको जब अपन पूरा सरल करेंगे तो हो जाएगा cos x by 2 sin x by 2, ठीक है। इसको सरल करेंगे तो ये चीज़ अपने पास से आ जाएगी और यहाँ हो जाएगा dx। अब इसका क्या कर लेंगे अपन, समाकलन कर लेंगे, तो लिखेंगे समाकलन करने पर, समाकलन करने पर, तो ये तो बन जाएगा log y, और ये क्या बन जाएगा देखिए cos x by 2 अपने पास होता है, और जब इसको अपन सरल करेंगे तो अपने पास बन जाएगा माइनस में 2 log sin x by 2। इसको देखो मान लो t मान के या सीधा इसको cot x by 2 लिखते हैं तो उससे भी ये हो जाता है। तो cot x by 2 का क्या होता है, माइनस का 2 log sin x by 2, log sin x by 2 plus में log c। इसको चेंज कर लेते हैं अपन log को, और जब इसको अपन सरल करेंगे तो अपने पास में क्या बन जाएगा, y बराबर ये -2 इस पे जाएगा तो ये क्या बन जाएगा cosec 1 by sine square x by 2 क्या बन जाएगा cosec square x by 2, और log से log हट जाएगा। तो इस तरह से ये अपना सॉल्यूशन यहाँ पर फाइंड आउट हो जाएगा, ठीक है। और ये अपना कब आया है, जब अपन वैल्यू को क्या लेते हैं, प्लस लेते हैं। अब अपन वैल्यू को क्या लेंगे, माइनस में लेके इसके सॉल्यूशन को फाइंड करेंगे, ठीक है। तो जब यहाँ पर अपन माइनस लेते हैं तो अपनी वैल्यू क्या बन जाएगी यहाँ पर, अब लिखेंगे कि माइनस लेने पर, माइनस लेने पर, तो यहाँ पर क्या आ जाएगा, जब इसको अपन माइनस लेंगे तो <clears throat> बाहर वाले माइनस को हटा लेते हैं और dy by D x को क्या लिख लेंगे, 1 minus cos x by sine x और बाहर क्या है y, ठीक है। इसको जब अपन सरल करेंगे तो अपने पास क्या आ जाएगा, dy के नीचे तो y ले आओ और इसको क्या लिख लो sin x by 2 और cos x by 2, ठीक है। तो अब इसका क्या कर लेंगे अपन समाकलन, तो ये क्या हो जाएगा tan x by 2 हो जाएगा, इधर क्या आ जाएगा dx भी आ जाएगा साथ में, तो tan x by 2 dx। अब tan का करेंगे, इधर तो समाकलन करने पर लिख लेते हैं, समाकलन करने पर, तो जब इसका समाकलन करेंगे तो dy by y का तो क्या बन जाएगा log y, और tan का क्या होता है -2 log cos x by 2 हो जाएगा, ठीक है। तो इसका क्या लिख देंगे यहाँ पर, सॉल्यूशन जो है वो किस तरह से आ जाएगा, dy by है तो इधर लिखेंगे log y और इधर हो जाएगा -2 log cos x by 2 plus log c। अब देखिए log हटाएंगे तो क्या बन जाएगा y बराबर, ये -2 जाएगा तो 1 बाई कोस स्क्वायर क्या बन जाएगा सेक स्क्वायर बाई 2, तो ये बन जाएगा c sec square x by 2। इस तरह से ये जो वैल्यू है इसका सॉल्यूशन अपने पास फाइंड आउट हो जाएगा। तो यहाँ पर जो है इसका जो हल निकलते हैं दोनों, उन दोनों हलों को क्या लिखेंगे, इसका जो अभिष्ट व्यापक हल होगा वो इन दोनों के मल्टीपल्स के रूप में लिखा जाएगा। ठीक है, तो अब लिखेंगे अतः समीकरण का व्यापक हल, अतः समीकरण का व्यापक हल। तो व्यापक हल क्या बन जाएगा, पहला आया था y minus, देखिए जो c होता है उसको जो सामने वाली वैल्यू होती है उसको अपन इधर ले आते हैं तो बन जाएगा y minus c cosec square x by 2, एक तो ये हो जाएगा और एक हो जाएगा y minus c sec square x by 2 equals to में 0। ये क्या हो जाएगा, इसका सॉल्यूशन जो है वो अपने पास फाइंड आउट हो जाएगा। इस तरह से अपन जो डिफरेंशियल इक्वेशन है उसका सॉल्यूशन जो है वो फाइंड कर सकते हैं। ठीक है, तो ये था अपना आज का वीडियो जिसके अंदर अपन ने First Order तो हाई डिग्री इक्वेशन है उसको अपन ने सरल करना सीखा है। I hope आपको समझ आया होगा। आप वीडियो को ध्यान से देखिएगा और कुछ भी नहीं समझ में आता तो शेयर कीजिएगा। Thank you so much.